Adhikar Express. किसी भी सरकारी अस्पताल में जब आप चिकित्सा कराने के लिए जाते हैं तो वहां पर चिकित्सा अधिकारी यानी डॉक्टर के अलावा जिस महत्वपूर्ण स्वास्थ्य कर्मी से आपका सामना होता है उसे फार्मासिस्ट कहते हैं। फार्मासिस्ट को केमिस्ट भी कहा जाता है। यह वह महत्वपूर्ण स्वास्थ्य कर्मी होता है जो डॉक्टर द्वारा लिखी गई दवाएं आपको उपलब्ध कराता है और भंडार में दवाओं की उपलब्धता भी सुनिश्चित करता है। इतना ही नहीं, अस्पताल में नर्सिंग स्टाफ नहीं होने की स्थिति में आपके घाव की मरहम पट्टी करने के साथ ही आपका तापमान भी लेता है। हालांकि हो सकता है अभी भी कुछ लोगों को पता ही ना हो कि अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों में कार्यरत फार्मासिस्ट कौन होते हैं और उनके कार्य एवं दायित्व क्या होते हैं। यदि आपको भी नहीं पता है तो कोई बात नहीं, चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं। कौन होता है फार्मासिस्ट का पद केंद्र और राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभागों के तहत चलाए जा रहे अस्पतालों, स्वास्थ्य केंद्रों, स्वास्थ्य संबंधी सरकारी परियोजनाओं आदि में एक महत्वपूर्ण पद होता है। यह स्वास्थ्य संबंधित किसी भी संगठन में ऑपरेशन में मध्य स्तर का पद होता है। फार्मासिस्ट का कार्य अस्पताल या स्वास्थ्य कार्यक्रम या परियोजना के अनुरूप मरीजों को डॉक्टरों के द्वारा प्रिस्क्राइब्ड दवाओं को उपलब्ध कराना होता है। वह भंडार में दवाओं की उपलब्धता भी सुनिश्चित करता है, साथ ही दवाओं की कमी होने की स्थिति में दवाओं को खरीदने के लिए विभाग को रिपोर्ट भेजता है। फार्मासिस्ट बनने के लिए अभ्यर्थी को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से विज्ञान, भौतिकी और रसायन विज्ञान के साथ बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके साथ ही किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से फार्मेसी में डिप्लोमा एलोपैथिक उत्तीर्ण होना चाहिए। अठारह वर्ष, जबकि अधिकतम आयु 40 वर्ष होनी चाहिए। फार्मासिस्ट पद के लिए वेतनमान बीस हजार दो सौ से तिरानवे हजार रुपये, जबकि ग्रेड पे अट्ठाईस सौ से बयालीस सौ रुपये प्रति माह निर्धारित किया गया है। वहीं राज्य सरकारों के विभागों एवं संस्थानों में वेतनमान संबंधित राज्य के समकक्ष स्तर पर निर्धारित वेतनमान के अनुसार दिया जाता है, जो कि राज्य के अनुसार अलग-अलग होता है। सरकार के स्वास्थ्य विभागों के तहत चलाए जा रहे अस्पतालों, स्वास्थ्य केंद्रों, स्वास्थ्य संबंधी सरकारी परियोजनाओं आदि में होता है। फार्मासिस्ट को कई वर्षों की सेवा करने के पश्चात वरिष्ठता के आधार पर पदोन्नत करके चीफ फार्मासिस्ट बनाया जाता है।
के कार्य एवं दायित्व क्या होते हैं? फार्मासिस्ट की भूमिका अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों में मेडिकल परीक्षणों के संदर्भ में बहुत महत्वपूर्ण होती है। इसलिए फार्मासिस्ट से अपेक्षा की जाती है कि उसे स्वास्थ्य संबंधित जानकारी हो, रोगों के अनुरूप आवश्यक इस्तेमाल की जाने वाली प्रचलित दवाओं और कमी होने की स्थिति में रिपोर्ट बनाने आदि में निपुण हो और संबंधित डॉक्टर के निर्देशों के अनुसार रोगियों को सेवाएँ उपलब्ध करा सके। फार्मासिस्ट डॉक्टर के द्वारा लिखी गई दवा मरीजों को उपलब्ध कराता है और उनके साइड इफेक्ट के बारे में भी बताता है। वह एक ही रोगी का एक समय में एक से अधिक चिकित्सा अधिकारियों द्वारा प्रिस्क्राइब की गई एक ही प्रकार की औषधियां अथवा उसके विकल्प से संबंधित प्रिस्क्रिप्शन यानी पर्चे को वितरित करने से इनकार कर सकता है तथा इस प्रकार के मामलों को अपने चिकित्सा अधिकार की नोटिस में लाकर संबंधित पर्चे को निरस्त भी करवा सकता है। औजारों को स्टेरलाइज यानी कीटाणु रहित करता है, रोगियों को सुई लगाता है तथा सुई लगाने वाले कमरे में आपातकालीन व्यवस्था का रखरखाव करता है। नर्सिंग स्टाफ नहीं होने पर रोगियों को दवा देता है, घाव की पट्टी करता है और शरीर का तापमान लेता है। नर्सों के अभाव में ऑपरेशन के संचालन के लिए दिए गए समस्त कार्यों को करता है। औषधियां यानी दवाओं और सुई को समुचित रूप से इकट्ठा करने के साथ ही उसका भंडारण करता है। जहरीली औषधियों को अलग ताले में बंद करके भंडार में रखता है। भंडार पुस्तिका, औषधियों से संबंधित अन्य अभिलेखों, मृत भंडार खाद्य वस्तुओं इत्यादि का रखरखाव करता है। अन्य वस्तुओं के वितरण की जांच करने में चिकित्सा अधिकारी भंडार की सहायता करता है और भंडार में प्राप्त औषधियों की कमी या अधिकता की रिपोर्ट देता है। एक्सपायरी यानी समाप्ति दिनांक रजिस्टर का रखरखाव और चिकित्सा अधिकारियों को आगामी छह माह में एक्सपायर होने वाली औषधियों के बारे में सूचित करता है ताकि दवाओं का सदुपयोग किया जा सके। वह मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज के साथ संयुक्त रूप से उत्तरदायी होता है। भंडार में हर समय जीवन रक्षक औषधियों के साथ साथ विष की एंटीडोज आदि की व्यवस्था उपलब्ध हो सके ऐसा सुनिश्चित करता है। अथवा चिकित्सा अधिकारी अथवा उप मुख्य चिकित्सा अधिकारी अथवा अधीक्षक अथवा मुख्य चिकित्सा अधिकारी की सहायता करता है। फार्मासिस्ट इमरजेंसी सेक्शन में ड्यूटी पर तैनात मेडिकल ऑफिसर की सहायता के लिए उनके निर्देशों का पालन करता है। अस्पताल में चिकित्सा के लिए आए हुए रोगियों का परीक्षण और उनका उपचार करता है और इमरजेंसी यानी आपात स्थिति में रोगी के हित में सौंपे गए कार्यों को करता है।
गई इस जानकारी से आपको लाभ अवश्य हुआ होगा, लेकिन चिंता और परेशानी की बात यह है कि सरकार के तमाम दावों के बावजूद रोगियों की अक्सर शिकायत रहती है कि जब वह अस्पतालों या स्वास्थ्य केंद्रों में चिकित्सा के लिए जाते हैं तो उन्हें चिकित्सा अधिकारी यानी डॉक्टर द्वारा लिखी गई सभी दवाएं नहीं दी जाती हैं, जिसके कारण वह मजबूर होकर महंगी दर पर बाजार से दवाएं खरीदते हैं। वहीं मामले की शिकायत करने पर कोई सुनवाई भी नहीं होती है। यह तो आप अच्छी तरह जानते होंगे। हम तो यही आशा करते हैं कि फार्मासिस्ट अपने कर्तव्यों का सच्चाई से निर्वाह करें, जिससे निर्धन और मजबूर रोगियों की उचित चिकित्सा हो सके और सरकार भी को भी चाहिए कि वह फार्मासिस्ट की परेशानियों का उचित निराकरण करे। अब यदि आपके मन में इस जानकारी से संबंधित किसी प्रकार का कोई प्रश्न आ रहा है अथवा इससे संबंधित अन्य कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे प्रश्न पूछ सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के अगले वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही सूचना प्राप्त करने के लिए घंटी को अवश्य दबाएं। अपने अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता को बचाए रखने के लिए Adhikar Express डॉट कॉम के होम पेज पर जाएं और हमें हर माह दस रुपए का सहयोग करें।